हम इस्मोक फांटेन बनाने वाले हैं जिसके लिए हमें चाहिए मिट्टी के दिये मिट्टी की प्लेट कुछ इस तरीके की कुछ छोटे छोटे पीवीची पाइप कार्डबोर्ड ग्लास बॉटल कैप सील में कुछ डेकुरेटिव आइटम लाइक हाफ बीड चेन स्मोल बनाने के लिए हम यूज करेंगे पॉलिफिक जेल ग्लू, पॉलिफिक इस्प्रे अक्टिवेटर और पॉलिवोड बाइट ग्लू का बनाना शुरू करते हैं सब्से पहले हम कार्डबोर्ड पर तीन इंचिज का सर्कल बनाते हों से कट कर लेंगे अब हम इसे यहां पर पेस्ट करेंगे पेस्ट करने के लिए हम यूज करेंगे पॉलिफिक जेल ग्लू का यह देखिए साथी ग्लू को जल्दी ड्राय करने के लिए अक्टिवेटर को स्प्रे करेंगे अब हम पीबीची पैट्स को लेंगे इन्हें हम यहां पर कुछ इस तरीके से सैट करके इन्हें पेस्ट कर देंगे हम कुछ इस तरा से अब हम दियों को इसके ऊपर कुछ इस तरीके से टेड़े करके हम इनको पेस्ट करेंगे जैसे के फ्लोट होता है हमें क्यूंके इस प्लोट करना है पानी जैसा तो हम इसको थोड़ा करके लगाएंगे यह देखिए कुछ इस तरीके से और हम इसे पेस्ट करते जाएंगे हम बोटल कैप को लेंगे इसके हम मैं फीस सेंटर में फ्लोटा चाचीष कर दोगी इसे हम यहां पर कुछ इस तरीके से से तक करके पेस्ट कर देंगे ये देखिए ये तना पास हो चुकाया हमारा अब हम इसे थोड़ा साइड में रख देंगे एक कटोरी लेंगे हम कोई भी इसमें हम वाइट कुट्टी को लेंगे अब हम इसे वाइट कुट्टी को मिक्स करेंगे मिक्स करने के लिए यहाँ पर मैं यूज करूँगी पॉलिवुड वाइट क्लू का ये देखिए कुछ इस तरीके से इससे हम इसकी क्ले बनाएंगे इसमें आप चाहे तो थोड़ा सा पानी भी एड़ कर सकते हैं इसी वाइट क्ले की हेल्ट से बैने पहली इससे पहली वीडियो में सिवलिंग बनाया था लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा अब हम इसको इस पर कुछ इस तरीके से लगाएंगे यह देखी कवर हो चुका है इसे हम ड्राय भी कर लेंगे यह देखी कवर हो चुका है साथ ही इसे हमने ड्राय भी कर लिया है आप जैसे कलर चाहें वैसा कलर कर सकते हैं अब हम इससे थोड़ा और ही नहीं सरने के लिए इसे डैकोरेट करेंगे यह देखी कुछ इस तरीके से हम करते जाएंगे इसे अब मैं यहां इसके नीचे फोटा सा शिवलिंग लगाऊंगी जिसे मैंने खुद बनाया है क्ले की हेल्प से जो मैंने खुद बनाया थी यह देखी है हमारे स्मोक फाउंटेन बिल्कुल रड़ी हो चुका है काफी चंदर लग रहा है इसी तरीके से आप भी बना सकते हैं अगर वीडियो पसल आई तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें एंड चैनलन को सब्सक्राइब जरूर करें इसी तरीके की और भी वीडियो के लिए आप मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं